सब्सक्राइब ए निसेसे सुबह मार्धाद यूत्यूप चैनल तो दिसक्रेसिंग हाव नेट्वर्क वर्क्स बेसीड़ी होता क्या है जो इसेंग में से कम्प्थर नेट्वर्क के अन्दर होता है कि suppose मैं यहां से कोई वेबसाइट फोल रहा हूँ ठीक है जो मेरी रिक्वेस्ट होगी वो सर्वर के वास जाएगी सर्वर उस रिक्वेस्ट को एकसेप्ट करेगा और मुझे इंफॉर्मेशन सेंड करेगा तम मुझे वेबसाइट होगी वो डिस्पले होगी यह व्युद्धू सेंड रहा हुअज। इस हम इसान से करेगा नाइस का चुर्मिट्र होगा यह तो सर्वर का काम यह होता है तो फैसलेेट डाता ट्रहंपिशनएट तो जो हर नोट यह फिर कंट्रों होता है जो अपनि नेट्रक के नेट्वुक इंटराइसेट कार्ड यहा को identify कर रहे जाएगा network के अंदर, so I think MAC address is clear, so अगरा topic है IP address, basically जो computers एक network के अंदर connect होते है उनको एक set of rules को follow करना होता है, जिसको हम कहते है protocol, the set of rules is known as protocol, so जो computers होते है उसको rules को follow करना होता है, so most common protocol होता है उसको हम कहते है TCP IP, यानि की TCP का platform होता है, transmission control protocol and IP का मतलब होता है, internet protocol, so यह क्या होता है, 32 bit address होता है 32 bit address होता है, जिसको हम IP address कहते है, अब यह दो parts में होता है यानि की 2 different categories में होता है, one is static and other is dynamic, अगर आपका IP address है PC का, वो static होता है, यानि की fix होता है, उसको हम static कहते है, अगर वो vary कर रहा है आप तो उसे dynamic काईगे, ठीक है, अभी दो टाइगे versions सल रहा है, IP version 4 and IP version 6, so जो 32 bit वाला होता है, उसको हम कहते है, IP version 4 and IP version 6 जो भी modern days में use हो रहा है, इसको आप in-depth higher classes में जागर के पढ़ेंगे So, यह क्या होता है, IP address का example है, जैसे 208.77.188.166, ठीक है, So, basically, यह तो आपका network को identify कर रहा है और यह जो है, आपका node को identify कर रहा है, अगर मैं कोई MAC address लिखूँ, 208.77.188.168 तो यह जो है ना, यह मेरे node को identify कर रहा है, याने की 108 node को identify कर रहा है, बाकी यह जो है, इन network को detail कर रहा है, याने की 168 एक node हुआ, 166 एक node हुआ, ऐसे जो आखरी जो value होती ही ना, वो change होती जाती ही, depending on the node value, ठीक है, तो हम आगे चलते हैं, अब आता है domain name, basically domain name क्या होता है, जो different websites होती ही ना, आज कल net के उपर, तो उसको एक different group के अंदर identify करा जाता है, and domain name के according, just like अब देखते है, google.co.in, google.com, so यह पूरा जो है ना, .com, .co.in, .org, .edu, यह सब क्या होता है, domain होता है, जो कि बनाने वाला होता है website, उसको purchase करना पड़ता है, ठीक है, एक group होता है, जो कि हर website का लेना होता है, ठीक है, अब हम बात करते है, suppose like www.google.com, तो यह पूरा www.google.com, इसको हम कहते है, url, that is universal resource locator, ठीक है, अब क्या होता है, जो computers होता है, नेटवर्क के अंदर हो identify करे जाते है, उसके IP addresses के उपर ना कि, उसके domain name के उपर, जो यह काम होता है, यह domain name resolution कहते है इसको, ठीक है, और जो domain name का resolution है, to convert the domain name into the IP address is done by DNS, which means domain name service, जैसे ही मैं कोई नाम टाइप करूँ मैं, suppose मैंने टाइप के www.google.co.ing, तो जैसी मैंने एंटर किया, तो इसकी जो request होगी, DNS के पास जाएगी, ठीक है, तो DNS क्या होगा, उस particular domain name को, उस IP address में convert करेगा, और मुझे information send करेगा, ये काम होता है, domain name service का, अब क्या होता है, जो host name होता है, वो एक ऐसा domain name होता है, जिसमें minimum एक IP address associate होगा, तो हम क्याते है, host name, That's all for this video lecture, in the upcoming lecture, we will discussing about this network securities, तब तक के लिए, क्यांटी